सावन के चावथे सुमवार को भक्तों में दिखा अपार उत्सा गोपाल आश्रम सिद्ध देश्वरनात मंदिर में उन्हें श्रदालों बताया इस दिन पूज़ा अर्चना में बेलपत्री का होता है खास महत्त्रे रोजा बाद आज सावन के चौथे सूमवार को घर गर में अल सुबह से ही लोग बिलपत्री फल, फूर लाने को घर से निकल पड़े चुंकि सावन के सूमवार को बेलपत्री का बहुत महत्व होता है इसी कारण शिवजी की शिवलिंग पर बिलपत्री आदी चाहे जाती है वहीं इसके अलावा शुदालों ने सुबह से ही शेहर के बाईपास रोड स्थित गोपाल आश्रम, गंज मोहला स्थित सिद देशवर नात मंदिर, सहित कई मंदिरं में पूछा अर्चना शुरू कर दी साथ ही मंदिरों के मेंतों ने बताया इस माह का बहुत ही महत्र होता है भगतों की हर मनुकामना पूंध होती है चौथ है सुमबार को भगतों में अपार उच्साहब भगती को लेकर दिखाया वहीं उगवास रखने वाले भगतों में विधी विधान से पूजा अर्चना की इसलिए सौमबार से पूजा करते हा रहे हैं वैसे निसिस पूजा है और जो वेक्टी पजल बगारा चड़ा के बिल पत्र बगारा चड़ाता है और तो दैस है दिख्याजी से पूजन करके अपनी बनों कामना पूर करता है किस तरह से आज यहां पर दाल्यों को पूजा कराई आ रही है आज बेक्टी को लग रहा है कि चौटा लाश्ट सौमार है तो ऐसा कुछ नहीं है पांच चौथा सौमार है और इस वजह से बेक्टी बहुत कम आये हुए हैं किस तरह की यहां पर विवस्ता की गई है और किस तरह से तरह से दर्शन की जाता है और बाकिया अनिता जादा नहीं है तो एक साथ चलते रहते हैं आप लोग दिक्कल नहीं है कर दो कर दो एक सकता है